जहें हिंसातियों स्वागत है आपका Self Study Classes वे समिजेन YouTube चैनल में दोस्तों आपकी रोज किलास सवा साड़े नौवजे होती है और आत्री नौवजे होती है हिंदी की ठीक है बहुत सारे वीडियो मैंने आपको तिर्की वीडियो दिये हैं दोस्तों हिंदी के ठीक है और एक पूरा 10 गंटे का वीडियो मैंने आपको दिया है जिसमें आपका हिंदी पूरा कबर हो जाएगा ठीक है तो वो वीडियो जरूर देखें दोस्तों और आज का जो टिर्की वीडियो है वो बहुत ही मस्त होने वाला है दोस्तों आज हम पढ़ने वाले अस्ट चाप के कवियों का काल क्रम अध्यन इसमें मैं ट्रिक भी बताऊंगा और लगबग 30 से 35 प्रस्ट आपके अस्ट चाप के कवियों कि मैं आपको आज सॉल्ब करवाने बाला हूं ठीक है तो स्टार करते हैं आज का यह वीडियो जिन भी सातियों ने दोस्तों अभी तक वाट्स ऑफ कर आप जॉइन बाट्स ऑफ ग्रूप में जॉइन हो जाते हैं जहां पर आपको स्टेडी मटेरियल पीडिया पादी मिलता रहता है ठीक है तो स्टार करते हैं दोस्तों आज का अस्ट चाप के क्रमबद्य कभी की ट्रेक सबसे पहले आपको देखना है क्या ट्रेक है कुम् कुम्ब के सूर परमानंदा कष्ण चीत गोविंदा और चत्रबुज नंदा इस प्रकार से आप लए बना लेना और आपको इस प्रकार से क्रम से याद हो जाएंगे दोस्तों कुम्ब के सूर परमानंदा कुमबंदास सूर दास परमानंदास कष्ण दास चीत स्वामी हैना कुम्बन दास का जन्म 1468 में हुगा, सूर्दास 1478, परमानन दास 1493, गश्न दास 1495, छीत स्वामी 1501, गोविंद दास 1505, चतरभुज दास 1530, और दोस्तो नंद दास 1533, अब यहां से आपके क्रमबद ने सबसे बरिष्ट माने जाते हैं, कुम्बन दास, सबसे जो कम उम्बर के माने जाते हैं, सबसे छोटे माने जाते हैं वो नंद दास, यह तो आपको हो गया, फिर दूसरे नंबर पर सूर्दास आती हैं, तो यह याद रख लीना है कुम्ब के सूर्परमाननन्दा, क्रश्न छीत गोविंदा और चतरभुज नन यह आपको याद रख लेना है और एक क्रम बद्ध कभी आपकी नेट रुपी जीटी एकजाम में क्रम बद्ध कभी पूछे जाते हैं इनको याद रखेंगे दोस्तों अब दोस्तों हमें यहाँ पर बताना है क्या बताना है अस्ट चाप के संस्थापक कभी माने जाते हैं त किलियर अंगला question आपसे पूँचा जाता है कि अस्ट चाप की इस्थापना कब होई दो second में आप उत्तर अपना comment में लिखते जाएं और आपने बिल्कु सही बताया है कि कि अस्ट चाप की इस्थापना होई है 1565 में ठीके बिल्कु सही busy है ठीके नेक्स्ट आपसे पूचा गया दोस्तों अश्ट छाप में बल्लवाचार की सिस्स के नाम बताईए अब बल्लवाचार की चार सिस्स थे और विठलात की चार सिस्स थे ठीक है इस प्रकार सिस्स थे तो बल्लवाचार की चार सिस्यों की ट्रेक वह है दोस्तों कुम्ब के सूर पर कशन बैठे हैं क्या रखोगे बल्लबाचार के कुम्ब के सूर पर कशन बैठे हैं यह बल्लबाचार के सिस्थ हैं कुम्ब से कुम्बंदास सूर से सूर दास पर से परमानंददास कशन से कशन दास यह चार जो हैं दूस्तो बल्लवाचार जी के सिस्स कहलाते हैं ट्रिक क्या है अपनी कुम्ब के सूर पर कशने बैटे हैं ठीक है यह ट्रिक है और यह PDF आदी दूस्तो जोईन मेंबर को जोईन बाट्सव ग्रूप में मिलती है ठीक है गोविंदास चीत से चीत स्वामी चत्रवुजदास से चत्रवुजदास नंदा से नंददास यह बिठलनाद के चार सिस्स थे और वो काई केते दोस्तो बल्लवाचार के चार सिस्स थे इस प्रकार से ये अश्ट शाप की स्थापना हुई चार बिट्ठलाथ की सिस और चार बल्लबाचार की सिस अश्ट शाप की स्थापना बिट्ठलाथ ने 1565 में कर दी ठीक है ये तो इतना के लियर हो गए आपको गोविंद छीत चत्रोज नंदा और कुम्बे के सूर पर कशन बैठे हैं ये बल्लबाचार की होगा ठीक है तो इनको याद रखेंगे अब आप से पूछा जाता है दोस्तो अश्ट शाप के कवियों का रचना काल माना जाता है तो रचना काल इनको क्या माना जाता है दोस्तो अगर आपको पता हो अश्ट शाप के कवियों का रचना काल 1500-1580 ECB ये अश्ट चाप के कवियों का रचना काल माना जाता है ठीक है? इनको याद रखेंगे और अंगला दोस्तो है अश्ट चाप के कवियों में भासा के सबसे धनी कभी कौन थे? ये अगर पूरा वीडियो आपने देख लिया तो चाए नेट एकजाम हो, PGT एकजाम किसी भी एकजाम में आप दे रहे है अश्ट चाप से इसके बाहर कोई क्वेस्चन नहीं आएगा आपका अश्ट चाप के कवियों में भासा के सबसे दो धने कभी थे वो थे सूरदास, कौन थे? सूरदास थे इसको याद रखेंगे नेट चाप के कवियों में सूर के पस्चाथ सरवादेक पिरसिद्ध कभी कौन थे? सूर के पस्चाथ बतानी है अगर आप से बनता है तो आप कमेंट में जरूर लेखा करें और आपका यहाँ पर बिलको सही आंसर होगा नंददास नंददास सूर के पस्चाथ जो थे नंददास का इस्थान आता है इनको याद रखेंगे और नंददास आपका उत्तर बिलको सही हो जाएगा अंगला है दोस्तो अश्ट चाप के कवियों में सब्द सिल्पी कौन मान जाते हैं सब्द सिल्पी तो दो सेकंड है आपको उत्तर चैन करना है और जो सब्द सिल्पी मान जाते हैं वो नंददास ही मान जाते हैं ठीक है सब्द सिल्पी नेक्स्ट प्रेस ने दोस्तो आपका अश्ट चाप के कवियों में काब सुस्टव एबं भासा की प्रांजकता में सुर्दास के बाद दूसरे स्थान के कवि कौन थे तो अश्ट चाप के कवियों में बताना दोस्तो काब सुस्टव भासाव की प्रांजल तक में सुर्दास के बाद जो दूसरे कवि थे वो दूसरे कवि नंददास ही थे ठीक है यह प्रस्ण कई तरीकों से आप से पूचे जाते हैं जिनके लिए आपको तयार रहना है और अश्ट चाप के प्रतम कभी माने जाते हैं तो कौन माने जाते हैं बहुत ही बड़ी यह प्रस्ण कई बार पूचा गया दोस्तो अश्ट चाप के जो प्रतम कभी माने जात जिनका महत्तो साहित्यक द्रश्टी से ना होकर एतिहासिक द्रश्टी और विवस्ता संचालन की द्रश्टी से था वो कौन से कभी थे जिनका दोस्तो साहित्यक द्रश्टी से महत्तो नहीं था बरन एतिहासिक और विवस्ता संचालन की द्रश्टी से महत्तो था तो वो कभी थे कशनदास कौन से कवी थे कशनदास थे जिनका महत्त था विवस्ता संचारन की द्रश्टी से तिक है अंगला आप पूचा जाता है रचना की प्रचुरता तथा बिसाई की बिविदिता की द्रश्टी से अस्ठ शाप के कभियों में सरवोच स्थान किसका है रचनाओं की प्रचुरता बिसाई की बिविदिता की द्रश्टी से अस्ठ शाप के कभियों में सरवोच स्थान किसका माना जाता है प्रश्ण किर्मांक 12 में और दो सेकंड में आप अपने उत्तर का चेहन करेंगे तो आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तो नंद दास रचना की पिरचुड़ता विसाई की बिविदिता की दस्टी से नंद दास अस्ट शाप के सरवोच कभी सरवोच इस्थान इनको प्रापत है ठीक है फिर आप से पूछा जाता अस्ट शाप के कभीयों में पिता पुत्र कभी कौन थे पिता पुत्र तो दो सेकंड में आप उत्तर कमेंट में लिखे दें दोस्तों कि जो अस्ट शाप के कभी थे इनमें एक ऐसे भी कभी थे जो पिता पुत्र थे यानि कि आपके कुम चारवाद दासीजी के तरी ये आपको याद रखना है ठीक है अंगला अस्ट चाप के प्रथम और सबसे जेश्ट कभी कौन थे प्रथम कभी भी थे और सबसे जेश्ट कभी थे तो वो कभी कौन थे और प्रश्न किरमांग चौदा में आपका बिलकुस सही आंसर होगा गो कभी कौन थे दोस्तो कुमभन दास कौन थे कुमभन दास ये जेश्ट थे प्रथम कभी भी यही माने जाती है अंगला है अश्ट्चाप के सबसे कनिष्ट कभी कौन थे यानि की पंदरा का उत्तर बताना है सबसे कनिष्ट बताना है और सबसे जेश्ट थे कुमभन दास और सबसे कनिष्ट थे नंददास ठीक है ये आपको याद रखना है नेक्स्ट है काब सोष्टाओ एवं साहित रचना की उतकरष्टता की दश्टी से अश्ट चाप के कभियों में सर्फिष्ट कभी कौनते साहित रचना की उत्करष्टता कहा गया है तो यहां से आप कन्फ्यूज नहीं होना यहां पर भी एक आपका question पूछा गया था दोस्तों कि रचना की प्रिचुरता तथा विसाई की बिवदिता की दर्ष्टी से है ना फिर आप से यहां पूछा गया है काईकिक काब सोष्ट विवम साहित रचना की उत्करष्टता की दर्ष्टी से जो अश्ट चाप के कभियों में सर्फिष्ट कभी माने जाते हैं वो माने जाते हैं सूर्दास ठीके सूर्दास माने जाते हैं अब अंगला question दोस्तों अश् का चित्रन किया है वो कौन माने जाते हैं अश्ट चाप के कभियों में तो वो माने जाते हैं परमानंद दास कौन माने जाते हैं परमानंद दास ठीक है अब दोस्तों वीडियो को लाइक जरू करना है अश्ट चाप के कभियों में सूर्द के बाद कष्ण की संपून लीला पर रचना की है ठीक है अंगला है आपको बताना अस्ट चाप के कभियों में ये तो हो गया अस्ट चाप के कभियों में अपनी ओधंडता के कारण प्रसिद्ध कभी कौन थे अपनी ओधंडता के कारण प्रश्चत दे थे तो वो कौन से कभी थे यानि कि उन्नीस का उत्तर पुम्चों जाता है आपसे और ओधंडता के कारण प्रश्चत दे थे दोस्तो तो वो थे छीत सौमी ये अपनी ओधन्तता के कारण प्रस्ट थे अश्ट छाप में ठीक है अंगला है काब सोष्टव की द्रश्टी से सूर और नंददास के बाद महत्पूर्ण स्थान किसका था सूर और नंददास के बाद तो जो काब सोष्टव की द्रश्टी से अश्ट छाप में सूरो नंददास के बाद जो महत्पूर्ण स्थान था वो था पर्मा नंददास का ठीक है पर्मा नंददास इनको याद रखेंगे नेक्स्ट आप से पूछा जाता है दोस्तो अश्ट चाप के वह कभी जिनके पद सुनकर बल्लबाचार कई दिनों तक बेहोस पड़े रहे एक कई बार कोस्टिन पूछा गया यादि कि 21 का उत्तर आपको बताना है दो सेकेंड आपको दिये जाते हैं और दोस्तो वो जो कभी थे वो कभी थे परमान अंददास जिनके पद सुनकर बल्लबाचार कहा जाता है कई दिनों तक बेहोस पड़े रहे ठीक है अगला है अश्ट चाप के वह कभी जिनके मनुहर गान को सुनने एवं संगीत सीखने के लिए सुयम तान से अनों पस्तित हुए थे तो वो कभी कौन से हैं दोस्तो बहुत ही आई एंपी कॉस्चन है एक कॉस्चन कई परिक्षाओं में पूछा गया है और आपका उत्तर होगा गोविंद स्वामी गोविंद स्वामी ऐसे कभी हैं दोस्तो जिनके मनोवर गान को सुनने एवं संगीत सीखने के 23 प्रिशिद कभी संगी तग और गवईये कौन थे तो 23 का अंसर होगा गोविंद स्वामी प्रिशिद कभी भी थे गवईये भी थे संगी तग थी ठीक है इनको याद रखेंगे अश्चाप के कभीयों में बुद्धी योगता एबं प्रबंद को सलता के कारण अधिकारी पद पर आसीन होने वाले कभी कौन थे अश्चाप के कवियों में बुद्धी योगता एबं प्रबंद को सलता के कारण अधिकारी पद पर आसीन होने वाले जो कभी थे बोथे दोस्तों आपके कौन आपको पता है कि कश्णदास का साहित्यक महत्तना होते हुए इनकी इति ठीक है नेक्स्ट आपका अस्ट चाप के कवियों में सरवादेक काब सास्तिय बताना है तो कौन थे 25 का आंसर अगर आपसे बर रहा है तो आप कमेंट में जरूर लिखते जाएं और यहां पर आपका उत्तर होगा सरवादेक जो काब सास्तिय थे दोस्तो वो तो कौन थे तो वो थे नंददास ठीक है नंददास आपका बिलकुस सही आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है राजा मानसे ने किस अश्चाप कवी को सोने की तलबार मोहरें इत्यादी देनी चाही थी जिसे उन्होंने इंकार कर दिया था तो किस कभी को देनी चाही थी दोस्तो राजा मानसे ने और वो कभी थे कुमबंदास है ना कुमबंदास को राजा मानसे ने अश्चाप कभी थे कुमबंदास और इने सोने की तलबार मुहरे आदी देनी चाही लेकिन कुमबंदास ने क्या किया था मना कर दिया था ये अश् कभीओं का प्रिद्ध कर्ष्ण लीला एक धिस्ट के अश्ट शाप के कभीओं का फिर्मुख यह अंगला कॉस्चन दूस्तों म्गल समराठ अकपर के फातेपुर्ण मंतर पर किस अश्ट शाप के बेहद गिलानी वुए थी और उनने ओह कहा था कि संतन को कहां सीकरो सीकरी सो काम एक कई बार पंक्ती पूँची गई है कि ये पंक्ती किसकी है संतन को कहां सीकरी सो काम ये पंक्ती कही थी और ये कही थी मुगल समराट अकबर के फतेवोर निमंतर पर किस अस्ठ छाप के कभी ने कही थी तो वो कही थी कुमबन दास ने दोस्तो, एक कुमबन दास की पंक्ती मान जाती है संतन को कहां सीकरो, सोकाम सीकरी सोकाम, एक पंक्ती कैई बार पूचि कही का है अब आपको पता चल गया कि इक इन्ों ने क्यों कही थी मुगल समराट अकबन ने इन्हें फ़तेपूर ने मंतरन किया और इन्होंने दोस्तों बेहद गिलानी हुई थी इन्हें और इन्होंने ये कहा था कंसंतन को कहा सीकिरी सोकाम इसलिए ये पंक्ति बहुत महत्पूर है कई बार पूछी भी जाती है अश्चाप के कभियों में कष्ण लीला का संपूर बरनन करने वाले कभी कौन थे यानि की 29 का कष्ण लीला का संपूर बरनन करने वाले जो कभी थे दोस्तों वो थे सूरदास और परमाननदास ये दो यहांसे कभी थे जिन्होंने कष्ण लीला का संपूर बरनन किया है ठीक ह नेक्स्ट एस्चाप कभियों में जडिया कभी कहा जाता है तो किसे कहा जाता है दोस्तों जडिया कभी बहुत ही बढ़ीया प्रस्न है कई बार पूचा भी गया है अब इनको जडिया कभी क्यों कहा जाता है दोस्तों ये कहा जाता है रास पंचध्याई रचना में अदबु सी जरास पंचे अध्याई और इस रचना में अदबुत सब्द गठन कोंसल का कारण ने जड़िया कहा गया और एक कभी थे जिने जड़िया कहा जाता था नंददास जी ठीक है नंदास जी थे और अंगला है दोस्तों सब्द गठन कोंसल की दरश्टी से अश्ट चाप कभिय में सर्फिष्ट नंददास थे तो पद रचना की दरश्टी से परमान अंददास तता संगीत आत्मक्त दरश्टी से कौन थे आपको बताना है तो आपका उत्तर होगा गोबिंद स्वामी गोबिंद स्वामी ठीक है अब दोस्तों अंगला आपसे question पूछा जाता है अश्ट चाप के कभियों में हिंदी का गीत गोबिंद हैना कही जाने बाली रचना रास पंचाध्याई नंददास करत बियोगी हरी ने कौमल कांथ पदावली के कारण ने इसे कहा था किस ने कहा था बियोगी हरी ने याद रख लेना अगर आपसे पूछा जाए किस रचना को गीत गोबिंद कहा जाता है बहर रचना कौन सी है नंददास की जिसे गोबिंद कहा जाता है तो रास पंचाध्याई को कहा जाता है क्यों कहा जाता है इन्होंने कौमल कांथ पदावली के कारण से कहा जाता है और किस ने कहा है तो वो बियोगी हरी ने कहा है ठीक है ये आपके तीन चार क्वेस्चन यहां से कबर हो जाते हैं तो इनको याद रखेंगे अब दोस्तों राजस्तान से संबंदेत अश्चाप कभियों में एक मात्र कभी जिनका संबंद आत्री भरतपुरसी था तो वो कभी कौन थे और वो कभी थे दोस्तों अब के गोविंद स्वामी जिनका संबंद राजस्तान की आत्री भरतपुरसी था गोविंद स्वामी का एक गवईया थे संगीत अग्यभी थे और कभी थे ठीक है अब अंगला क्वेस्चन है आपको बताना है ब्रजमंडन के महावन इस्थान गद मखंडी इस्थान में निवास करने वाले अश्ट चाप कभी कौन थे यानि की 34 का अंसर ब्रजमंडन के महावन इस्थान पे तो वो थे गोविंद स्वामी कौन्ते गोवंद स्वामी ये दोस्तो ब्रजबंदन के कदम खंडी इस्तान में नवास करने वाले अश्चाप कभी थे इनको याद रखेंगे ठीक है अब दोस्तो आज का आपका चेलेंज प्रस्न है चेलेंज प्रस्न में आपको बताना है कि नंद दास को जडिया कभी किसन करेंगे और दोस्तो आप चेलेंज के ज्वाइन मेंबर बन सकते हैं ज्वाइन मेंबर का एक वाट्सव ग्रोफ है ठीक है और वहाँ पर उनको पीडियाप स्टेडी माटेरियल प्रेसित किया जाता है जो भी हम पढ़ाते हैं ठीक है तो सभी लोग आँगे बढ़ते रहें नंद दास को जड़िया कभी किसने कहा है यह सभी जितने भी लोग देख रहे हैं वो कमेंट में बताएंगे और यह अश्चाप का वीडियो आपको कैसा लगा ट्रिक कैसी लगी वो आप बताएंगे मैंने तीन ट्रिक आपको बताई हैं तीन मैसे कौनसी अच्छी लगी य यह भी आपको बताना है दोस्तो इससे पहले कि जो वीडियो हैं पूरी हिंदे साहित ट्रिक्स की एक प्लेलिस्ट है वो प्लेलिस्ट में जाकर कि आप पूरी हिंदी साहित ट्रिक्स वाली वीडियो देख सकते हैं ठीक है वीडियो को लाइक जरू करें अपने मित्रों तक share करें और IAS study trick यह दोस्तों अपना telegram group है IAS study trick आप सर्च करोगे तो telegram group मिल जाएगा और साथ ही जो भी साथ ही दोस्तों अभी तक WhatsApp group से नहीं जुड़े हैं वो 9098609291 यह आपको WhatsApp group है और WhatsApp group में जुड़ सकते हैं वीडियो को like कर सकते हैं, share कर सकते हैं आज के वीडियो के लिए वास इतना ही जय हिंद्द